हेलो नमस्ते, आप सबका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। मैं CEO and founder of Arya Anjum institute. आज मैं आप सबको Quantitative Analysis के बारे में सिखाने वाला हूँ जो 10 से 15 मार्क्स में आता है इस चैप्टर में। आज मैं आपको तीन ही क्वेश्चन सिखाऊंगा, ये और तीन क्वेश्चन आप लोग जान लेंगे तो 10 टू 15 मार्क्स आ जाएगा आपका। ये BBS 1st year में भी पूछा जाता है, इंजीनियरिंग में भी पूछा जाता है। अगर आप पढ़ रहे हैं business statistics लेकर तो ये क्वेश्चन आपको अवश्य आएगा। ये तीन, तीन जो क्वेश्चन है इसमें से आपको एक क्वेश्चन आएगा 15 मार्क्स के लिए या 10 मार्क्स के लिए। सो, ज़्यादा टाइम लॉस नहीं करते हुए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सो, यहाँ पे देख सकते हैं आप, the newspaper vendor buys the paper at Rs 3। कितने में किना ये न्यूज़पेपर? 3 रुपये में, and sales them at Rs 4, और 4 रुपये में बेच दिया हुआ है। If the paper is not sold on the particular day it has salvage value R S one. अगर वो पेपर नहीं बेच पाएगा तो उसका सैल्वेज वैल्यू कितना हो जाएगा, रद्दी का भाव कितना हो जाएगा, 1 रुपये। ठीक है, तो यहाँ पे जो दिया हुआ है कॉस्ट प्राइस आर एस, यहाँ पे देख सकते हैं 3 रुपये है। Sales them at Rs 4, so selling price जो है ये आपका आर एस 4 है। If the paper is not sold on the particular day it has salvage value. ये सैल्वेज वैल्यू जो है एस बी कितना है, आर एस वन। याद रखिएगा, अगर आपका क्वेश्चन में सैल्वेज वैल्यू गिवन नहीं है और कुछ भी नहीं बोला गया है तो सैल्वेज वैल्यू हम लोग आर एस जीरो रुपये लेंगे। ठीक है, यहाँ पे अभी सैल्वेज वैल्यू दिया हुआ है इसलिए मैंने आर एस वन लिया, सॉल्यूशन है। ठीक है, अगर सैल्वेज वैल्यू नहीं दिया होगा तो आप क्या करेंगे, आर एस जीरो लेंगे। सो आगे बढ़ते हैं। The newspaper vendor knows that he cannot sales more than 50 and not less than 45। ठीक है, उसको पता है 50 से ज़्यादा भी नहीं बेच सकता और 45 से कम भी नहीं बेच पाएगा वो पेपर। हम लोग को बनाना होता है constructor pay off and regret table. ठीक है, यदि क्वेश्चन में आपको पे ऑफ नहीं भी बोला जाएगा तो पे ऑफ आपको बनाना ही पड़ता है इस तरह का क्वेश्चन में। जब तक पे ऑफ नहीं बनाएंगे Regret table नहीं बनेगा। सो क्वेश्चन में पूछा जाए नहीं पूछा जाए हम लोग को Payoff table बनाना होता है। Payoff table बनाने से पहले हम लोग मार्जिनल प्रॉफिट निकालेंगे। एमपी मार्जिनल प्रॉफिट जो है, मार्जिनल प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है selling price minus cost price. So selling price कितना है, 4 रुपये है, और कॉस्ट प्राइस कितना है, 3 रुपये है, तो फायदा कितना हो जाएगा, प्रॉफिट 1 रुपये हो जाएगा। ठीक है, उसी तरह से हम लोग निकाल लेते हैं मार्जिनल लॉस। मार्जिनल लॉस का फॉर्मूला होता है आपका ये कॉस्ट प्राइस जो है, cost price minus salvage value, salvage value. So cost price देख सकते हैं आप लोग, कॉस्ट प्राइस है यहाँ पे आर एस तीन, सैल्वेज वैल्यू है आर एस वन, तो हमारा घाटा होगा तो कितना रुपये हो जाएगा, 2 रुपये। ठीक है, सैल्वेज वैल्यू याद रखिएगा, ये सैल्वेज वैल्यू जब नहीं दिया होगा तो हम लोग इसका सैल्वेज वैल्यू जो है 0 मानेंगे। ठीक है, नहीं दिया होगा तो अभी तो अभी क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, सैल्वेज वैल्यू गिवन है, इसलिए दो रुपये होगा। सो Payoff table बनाने से पहले हम लोग क्या करेंगे, एक रूल पता लगाएंगे। Payoff table का एक रूल होता है, पे ऑफ का, पे ऑफ का रूल क्या होता है, marginal profit into unit sold, ठीक है, minus marginal loss into unit unsold, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। सो हम लोग को टेबल बनाना होता है, टेबल इस तरह से बना लेंगे, ठीक है, देख सकते हैं हम लोग कॉस्ट प्राइस तीन रुपये दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस चार रुपये है, मार्जिनल प्रॉफिट सेलिंग प्राइस से कॉस्ट प्राइस घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा, एक रुपये फ़ायदा हो जाएगा। मार्जिनल लॉस पर पेपर निकाल लेंगे तो सीपी माइनस सैल्वेज वैल्यू दो रुपये घाटा हो जाएगा। इस तरह से हम लोग सॉल्यूशन करेंगे, टेबल बनाएंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पे पे ऑफ लिखेंगे, इसके नीचे डिमांड लिखेंगे, इसके नीचे स्टॉक और स्ट्रेटेजी लिखेंगे, ठीक है। स्टॉक और स्ट्रेटेजी उसने क्या बोला था, पैंतालीस और पचास के बीच में बेचना था ना, तब यहाँ पे क्वेश्चन क्या था देख सकते हैं, he cannot sell more than fifty and not less than forty five. So forty five और फिफ्टी के बीच में है तो हम लोग क्या करेंगे, डिमांड जो है ये forty five, forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty रख देंगे। यहाँ पे जो लिखेंगे यहाँ पे भी वही लिख देंगे, ठीक है, forty five, forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty. यहाँ पे देख सकते हैं Payoff table, यहाँ पे Payoff table लिख कर डिमांड लिखेंगे, स्टॉक और स्ट्रेटेजी लिख लेंगे। यहाँ पे पैंतालीस, forty five, forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty है। इसी तरह से forty eight, five, forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty हो जाएगा।